Kitchen kraft में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे kaju aur karele ki sabji। करेले टेस्ट में कड़वे होते हैं तो बच्चे अक्सर उसे पसंद नहीं करते हैं, लेकिन करेले हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से karele ki sabji बनाएं जिससे वो इतनी कड़वी न लगे और बच्चों को भी वो पसंद आए। तो चलिए हम रेसिपी शुरू करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और रोज़ ऐसी नई नई रेसिपी के लिए बाजू में दिए बेल आइकन पर क्लिक करना ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप चैनल के साथ जुड़े रहे। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम करेले लिए हैं। करेले को मैंने पहले पानी से धो लिया था। उसके आगे के और पीछे के डंठल को हम निकाल लेंगे। उसके बाद हम उसके ऊपर के छिलके निकालेंगे। पिलर की मदद से हम हल्के हाथों से इसके छिलके निकालेंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा छीलना नहीं है, सिर्फ हल्के हाथों से इस तरह से पील करना है। इस तरह से हमें इसके छिलके निकालने हैं। छिलके निकालने के बाद करेले को हम बीच में से दो हिस्सों में कट कर लेंगे। अगर आपको और बारीक चाहिए तो आप तीन हिस्से भी इसके कर सकते हैं। अब इसकी हम स्लाइस करेंगे, बहुत मोटी नहीं और बहुत पतली नहीं, मीडियम करेंगे। इस साइज़ की इसकी थिकनेस है। सभी करेले को कट करने के बाद उसके अंदर एक चम्मच जितना नमक मिलाएंगे और हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लेंगे। नमक लगाकर करेले को हमें 15 मिनट तक ऐसे ही रखना है। नमक डालने से करेले में से थोड़ा सा पानी निकलेगा। 15 मिनट के बाद करेले को फिर से हल्के हाथों से थोड़ा सा प्रेस करेंगे और दोनों हथेलियों के बीच करेले को दबाकर उसका जो पानी है वो निकाल देंगे। इस तरह पानी के साथ करेले का जो कड़वापन है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। नमक मिलाने से करेले में से थोड़ा सा पानी निकलेगा और वो पानी के साथ थोड़ा सा कड़वापन कम हो जाएगा। इस तरह से सारे करेले को दबाकर हम पानी निकाल देंगे और फिर उस करेले को हम गर्म पानी के अंदर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसको हमें उबालना नहीं है, सिर्फ गर्म पानी में 10 मिनट के लिए हमें रखना है। 10 मिनट के बाद छलनी में करेले को हम निकाल देंगे तो एक्स्ट्रा जो पानी है वो चला जाएगा और उसके साथ करेले की कड़वाहट और थोड़ी सी कम हो जाएगी और करेले थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। अभी यहाँ पर मैंने 3 टेबलस्पून तेल लिया है, उसके अंदर 2 टेबलस्पून जितने kaju डालेंगे। इस तरह के kaju के जो टुकड़े मिलते हैं मार्केट में, मैंने वो लिए हैं। 1 से 2 मिनट के बाद इसके अंदर हम 1 टेबलस्पून जितनी खसखस यानी कि पॉपी सीड डालेंगे।
उसे भी मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मैंने स्लो ही रखा है। इसके बाद इसके अंदर हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और उसे भी मिला लेंगे। अब इसके अंदर करेले ऐड करेंगे और उसे मिक्स करेंगे। करेले में हमने नमक डाला था तो अभी हमें एक्स्ट्रा नमक डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर फिर भी आपको लगे कि आपको नमक थोड़ा कम लग रहा है तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। इसे मिक्स करने के बाद कवर लगाकर हम इसे पकाएंगे। गैस की फ्लेम स्लो ही रखेंगे। ये सब्जी बनने में आठ से दस मिनट का टाइम लगेगा। हर दो मिनट के बाद करेले को हमें पलटना है। इस तरह करेले को पलटने से करेला अच्छी तरह से पक जाएगा। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा इसके अंदर मॉइस्चर कम है तो आप एक से दो चम्मच जितना पानी मिला सकते हैं, लेकिन अगर आप दो से तीन मिनट के बाद करेले को पलटते रहेंगे तो आपको पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और करेला अच्छी तरह से पक जाएगा। अभी आठ मिनट जितना टाइम हुआ है और मैंने करेले को हर दो मिनट के बाद पलट दिया था। करेले अभी अच्छी तरह से पक चुके हैं तो अभी हम बाकी के मसाले डालेंगे। वन टेबलस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर, दो टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून आमचूर powder, one fourth teaspoon गरम मसाला और तीन टेबलस्पून जितना यहाँ पर मैंने गुड़ लिया है। अच्छी तरह से अब इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसे ढक्कन लगाकर फिर से दो मिनट के लिए रख देंगे ताकि गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए और सारे मसाले काजू और करेले में मिक्स हो जाए।
ये पूरी सब्जी हमें स्लो फ्लेम पर ही बनानी है। अभी दो मिनट हो चुके हैं और हमारी सब्जी बनकर तैयार है, तो हम गैस बंद कर लेंगे। अभी सब्जी को मैंने सर्विंग बाउल में निकाल लिया है और उसे हरे धनिए से गार्निश किया है। तो ये सब्जी आप ज़रूर ट्राई करना और आपके व्यू कमेंट करके बताना मत भूलना। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और उसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना। तो फिर मिलेंगे।